हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम Class 9th का जो थर्ड चैप्टर है coordinate geometry, उससे रिलेटेड कुछ Important MCQ करेंगे जो कि एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, इसमें बोला गया है point minus two and three lie in the first quadrant, second quadrant, third quadrant and fourth quadrant. तो हमें यहाँ पर एक पॉइंट दिया गया है और ये बताना है कि किस क्वाड्रेंट में लाई करेगा। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि कितने क्वाड्रेंट होते हैं और किस क्वाड्रेंट में किस पॉइंट को हम प्लॉट करते हैं। तो यहाँ देखते हैं, तो यहाँ पर हम एक कार्टेशियन प्लेन ड्रॉ कर लेते हैं समझाने के लिए, ठीक है। तो ये एक्स एक्सिस होता है और ये वाई एक्सिस होता है, ठीक है। तो ये हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है, ये सेकंड क्वाड्रेंट होता है, ये थर्ड क्वाड्रेंट होता है और ये फोर्थ क्वाड्रेंट होता है, ठीक है। फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर हमारे एक्स और वाई दोनों पॉजिटिव होते हैं, ठीक है। और सेकंड क्वाड्रेंट में हमारा एक्स माइनस होता है, नेगेटिव होता है और वाई पॉजिटिव होता है। थर्ड क्वाड्रेंट में एक्स नेगेटिव और वाई भी नेगेटिव होता है और फोर्थ क्वाड्रेंट में एक्स पॉजिटिव होता है और वाई नेगेटिव होता है, ठीक है। हमारे पास जो पॉइंट है वो है माइनस टू और थ्री, तो मतलब एक्स तो हमारा माइनस का टू हो गया और वाई हमारा क्या होगा, प्लस का थ्री, तो माइनस और प्लस, तो ये हमारा लाई करेगा सेकेंड क्वाड्रेंट में, ठीक है, क्योंकि इसमें हमारा x नेगेटिव होता है और y पॉजिटिव होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है पॉइंट जीरो माइनस टू लाई। अब ये पॉइंट जो हमें दे रखा है जीरो और माइनस टू, ये कहाँ पर लाई करेगा, तो आइए देखते हैं इसको भी। तो यहाँ पर हमने एक कार्टेशियन प्लेन ड्रॉ कर लिया है, ठीक है। ये कार्टेशियन प्लेन है, ये एक्स एक्सिस हो गया है, ये वाई एक्सिस हो गया है। अगर मैं यहाँ पर प्लॉट करने जाऊँ इसको वन टू थ्री, यहाँ पर प्लस का वन टू थ्री और यहाँ पर minus one minus two minus three, इसी तरीके से यहाँ minus one minus two minus three, ठीक है। ये हमारा कार्टेशियन प्लेन है। पॉइंट हमारे पास है ज़ीरो और माइनस टू, तो x तो ज़ीरो है और y क्या है, माइनस टू है, तो माइनस टू है तो ओरिजिन से ये नीचे आ जाएगा माइनस टू तक। तो ये कहाँ पे लाई कर रहा है, ये कर रहा है हमारा y एक्सिस पे, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब सेम क्वेश्चन है जैसे अभी हमने सेकंड किया है, यहाँ पर दे रखा है माइनस टू और ज़ीरो, तो ये पॉइंट हमारे पर हमारा कहाँ पर लाई करेगा वो देखना है। तो यहाँ पर हमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, तो इसको पहले ग्राफ से समझ लेते हैं अच्छे तरीके से। तो ये हमारा एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस हमने ड्रॉ कर दिया है, ये सेंटर ओरिजिन हो गया ज़ीरो वन टू थ्री वाई हमारा ऊपर की तरफ पॉजिटिव होगा और नीचे की तरफ नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। और एक्स हमारा लेफ्ट हैंड साइड की तरफ नेगेटिव हो जाएगा, माइनस टू माइनस थ्री। तो पॉइंट हमारा जो है वो है माइनस टू और ज़ीरो, मतलब एक्स एक्सिस पे हमारा माइनस टू है और वाई हमारा ज़ीरो है, तो ये हमारा लाई करेगा एक्स एक्सिस पे और वो भी नेगेटिव साइड में, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा on the negative part of the X axis. तो ऑप्शन नंबर ए जो है हमारा इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एब्सिसा ऑफ टू थ्री इज, तो यहाँ पर पॉइंट दे रखा है हमें टू कॉमा थ्री, हमें बताना है इसमें एब्सिसा क्या है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए जो एब्सिसा है वो हमारा एक्स कोऑर्डिनेट होता है, ठीक है। एक्स कोऑर्डिनेट क्या होता है हमारा, एब्सिसा होता है, ठीक है। और वाई कोऑर्डिनेट जो होता है, वाई कोऑर्डिनेट वो होता है ऑर्डिनेट, वो होता है हमारा ऑर्डिनेट। हमें पूछा है एब्सिसा, तो एब्सिसा हमारा होता है टू, तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट हमारा है fifth, if P point A B lie in second quadrant then which of the following is true about the A B. अब यहाँ पर बोला है कि जो पी पॉइंट है वो सेकंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, ठीक है। ये हमारा एक्स एक्सिस हो गया, ये वाई एक्सिस, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये सेकंड क्वाड्रेंट, ये थर्ड क्वाड्रेंट और ये फोर्थ क्वाड्रेंट। अब यहाँ बोला है जो पी पॉइंट है वो सेकंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, तो पी पॉइंट हमारा हो गया ए और बी। तो सेकंड क्वाड्रेंट में हमें पता है कि जो है एक्स एक्सिस जो होता है नेगेटिव होता है, एक्स कोऑर्डिनेट नेगेटिव होता है और वाई कोऑर्डिनेट होता है पॉजिटिव, ठीक है। तो हमारा जो ए होगा वो नेगेटिव होगा, ए जो होगा लेस देन ज़ीरो होगा और बी जो होगा ग्रेटर देन ज़ीरो होगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा option number C. Next question देखते हैं। नेक्स्ट है a point lies on negative side of X axis, its distance from the origin is ten unit, the coordinate of the point are. तो इसमें बोला है कि एक पहले ड्रॉ कर लेते हैं इसको, ठीक है। ये हमारा एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। अब इसमें बोला है कि एक पॉइंट है, ठीक है, जो लाई कर रहा है negative side of X axis, X axis की नेगेटिव साइड, और उसका जो डिस्टेंस है ओरिजिन से वो दस है। तो ओरिजिन हमारा जीरो हुआ, यहाँ से दस है, तो ये कितना हो जाएगा, माइनस का टेन हो जाएगा। और ये पॉइंट हमारा लाई कर रहा है एक्स एक्सिस पे, तो ये पॉइंट हो जाएगा माइनस टेन और ज़ीरो। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है a point whose abscissa is minus three. अभी आपको बताया कि एब्सिसा जो होता है हमारा एक्स कोऑर्डिनेट होता है और ऑर्डिनेट जो होता है वो वाई कोऑर्डिनेट होता है, ठीक है। तो हमारा ये जो है पॉइंट कौन सा आएगा, पॉइंट हो जाएगा माइनस थ्री और प्लस का टू, तो ये किस क्वाड्रेंट में लाई करेगा? ये हमारा x तो नेगेटिव है, y पॉजिटिव है, तो ये लाई करेगा सेकंड क्वाड्रेंट में। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है आठवां, in which quadrant will minus three and four lie. तो माइनस थ्री और फोर किस में लाई करेंगे? x तो हमारा नेगेटिव हो गया और y हमारा पॉजिटिव है, तो सेकंड क्वाड्रेंट इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है कि किस क्वाड्रेंट में कौन से पॉइंट नेगेटिव होंगे, कौन से पॉजिटिव होंगे। ठीक है, जैसे कि दोबारा समझा देते हैं, फर्स्ट क्वाड्रेंट में हमारा x और y दोनों पॉजिटिव होंगे, सेकंड क्वाड्रेंट में हमारा x नेगेटिव होगा, y पॉजिटिव होगा, थर्ड क्वाड्रेंट में दोनों नेगेटिव होंगे और फोर्थ क्वाड्रेंट में फोर्थ क्वाड्रेंट में हमारा x पॉजिटिव होगा और y नेगेटिव होगा। ठीक है, अगला देखते हैं। अगला है a point whose abscissa and ordinate are two and minus five respectively lie in. तो एब्सिसा बोला हुआ है और ऑर्डिनेट बोला हुआ है, तो एब्सिसा हमारा एक्स एक्सिस होता है, एक्स कोऑर्डिनेट होता है और ऑर्डिनेट वाई कोऑर्डिनेट। ठीक है, तो टू माइनस फाइव, तो ये हमारा किस क्वाड्रेंट में लाई करेगा? मतलब कि एक्स तो प्लस है और वाई नेगेटिव है, तो ये लाई करेगा फोर्थ क्वाड्रेंट में। ठीक है, अगला है नेक्स्ट है abscissa of point minus seven and ordinate is two, then the point is. अभी आपको बता चुके हैं ये कि एब्सिसा हमारा एक्स कोऑर्डिनेट होता है और ऑर्डिनेट जो होता है वो वाई कोऑर्डिनेट होता है, तो माइनस सेवन और टू, तो माइनस सेवन और टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला है, इसमें बोला है the point zero five lies. अब पॉइंट जीरो और फाइव जो है वो कहाँ पे लाई करेगा, तो यहाँ पर आप ग्राफ के थ्रू आसानी से समझ सकते हैं। तो ये हमारा एक्स एक्सिस होता है, ये वाई एक्सिस होता है। ठीक है, ये ज़ीरो, ये वन टू थ्री फोर, ऐसी माइनस वन माइनस टू, और इसी तरीके से वाई जो है ऊपर one two three four five और नीचे माइनस का। ठीक है, हमारे पास जो पॉइंट है वो है ज़ीरो माइनस ज़ीरो और प्लस फाइव, तो x तो हमारा ज़ीरो हो गया ओरिजिन पे, y हमारा क्या है प्लस का फाइव है, प्लस फाइव है तो ये ऊपर आ जाएगा, और ये कहाँ लाई कर रहा है, ये कर रहा है हमारा y एक्सिस पे, तो ऑन दी वाई एक्सिस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास question, abscissa of a point is positive in. तो यहाँ पर बोला है कि एब्सिसा जो है, एब्सिसा मतलब हमारा एक्स कोऑर्डिनेट है, वो पॉजिटिव किस क्वाड्रेंट में होता है, तो इसको देख लेते हैं। तो ये हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट है, इसमें दोनों पॉजिटिव होते हैं। ठीक है, सेकंड क्वाड्रेंट है, इसमें माइनस और प्लस होता है। थर्ड क्वाड्रेंट में हमारे दोनों नेगेटिव होते हैं, माइनस माइनस, और फोर्थ क्वाड्रेंट में हमारा प्लस और माइनस। तो यहाँ बोला है एब्सिसा किस में पॉजिटिव होता है, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में भी होता है और फोर्थ में भी होता है, तो फर्स्ट और फोर्थ मतलब कि ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है If side of a square O A C O A B C is A B unit then the coordinate of B are. तो यहाँ पर आपको ग्राफ दे रखा है, ठीक है। तो ओ ए बी सी एक स्क्वायर बन रहा है, आपको बताना है कि जो ये बी कोऑर्डिनेट है वो क्या होंगे। देखिए एक्स एक्सिस पे कितना है, टू बी है, तो टू बी हो गया, और वाई एक्सिस पे कितना जा रहा है, ये भी टू बी जा रहा है, तो ये भी आ जाएगा हमारा टू बी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, इफ नेक्स्ट क्वेश्चन है, if perpendicular distance of a point P from the x axis be 3 unit along the negative direction of the y axis then the point P has. तो यहाँ पर ये बोला है कि कोई पॉइंट P है जो x axis पे 3 यूनिट परपेंडिकुलर है नेगेटिव डायरेक्शन ऑफ y। तो अगर हमारे पास ये रहा P, ठीक है, तो नेगेटिव डायरेक्शन में है तो मतलब नीचे की तरफ होगा परपेंडिकुलर, ठीक है। तो ये हमारा जो पॉइंट होगा P पॉइंट जो होगा वो क्या होगा, तो देखिए x तो हमारे पास जो है वो क्या है हमें पता नहीं है, तो अननोन है, तो ये ज़ीरो हो, x हो गया, और y कितना बोला है 3, तो ये आ जाएगा हमारा माइनस का 3, तो ये आ जाएगा हमारा y कोऑर्डिनेट पे माइनस थ्री, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, in how many parts does the axis divide the plane. तो एक प्लेन को एक्सिस जो है वो कितने पार्ट में डिवाइड करता है, 1 2 3 और 4 पार्ट में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है हमारे पास, if A is positive and B is negative then the point P A B lies in. तो यहाँ पर ये बोला है कि जो ए है वो हमारा पॉजिटिव है, ठीक है, प्लस में होना चाहिए, और बी जो है वो नेगेटिव है, माइनस में, ठीक है। तो जो पी पॉइंट है तो वो हमारा हो जाएगा प्लस और माइनस। तो प्लस और माइनस किस क्वाड्रेंट में होता है, मतलब कि x पॉजिटिव हो और y नेगेटिव हो, ये होता है हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट में। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है पॉइंट जीरो थ्री लाइज। अब पॉइंट जीरो थ्री कहाँ पे लाई करेगा, ऐसा क्वेश्चन अभी हम कर चुके हैं, तो ये लाई करेगा हमारा y एक्सिस पे, ऑन दी वाई एक्सिस। अगला है image of point zero three about x axis is. तो इमेज कैसे पता करोगे आप, देखिए ये हमारा प्लेन है एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस है। अब पॉइंट हमारा जो है जीरो थ्री है, तो ये हमारा ओरिजिन ज़ीरो हो गया और वाई हमारा जैसे ये पॉइंट आ गया हमारा ज़ीरो और थ्री, तो इसका जो इमेज बनेगा वो इसी के जस्ट नीचे बनेगा ज़ीरो माइनस थ्री, तो ऑप्शन नंबर इसका सी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला देखते हैं, नेक्स्ट है the point for which the abscissa and ordinate have the same sign will lie in. तो यहाँ पर ये बोला है कि जो एब्सिसा और ऑर्डिनेट है, मतलब एक्स कोऑर्डिनेट है और वाई कोऑर्डिनेट जो है वो सेम साइन के हैं, तो ये किस क्वाड्रेंट में लाई करेंगे। तो यहाँ पर आप समझिए, ये हमारा एक्स एक्सिस हो गया, ये वाई एक्सिस हो गया। फर्स्ट क्वाड्रेंट में हमारे पास जो है दोनों पॉजिटिव होते हैं, ठीक है, और सेकंड क्वाड्रेंट में जो है एक्स नेगेटिव होता है, वाई पॉजिटिव होता है। थर्ड क्वाड्रेंट में दोनों नेगेटिव होते हैं और फोर्थ क्वाड्रेंट में एक्स पॉजिटिव और वाई नेगेटिव होता है। तो हम बोला है कि सेम साइन किस क्वाड्रेंट में होता है, तो फर्स्ट में भी होता है और थर्ड में भी होता है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी। अगला है the distance of the point five minus two from X axis is. तो हमें बताना है कि पॉइंट दे रखा है फाइव माइनस टू, वो एक्स एक्सिस से कितनी दूरी पर है। तो इसको देखते हैं, अब ग्राफ के थ्रू आप आसानी से समझ पाएंगे। तो ये हमारा एक्स एक्सिस हो गया, ये हमारा वाई एक्सिस हो गया, ठीक है। तो ये हमारे पास जो पॉइंट है फाइव पॉजिटिव और वाई नेगेटिव है, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच और वाई कितना है नेगेटिव, माइनस टू है, तो एक दो, ठीक है। तो ये हमारा आएगा यहाँ पर, तो फाइव माइनस टू। तो पूछा क्या था, distance of the point five minus two from the X axis. तो एक्स एक्सिस से ये कितनी दूरी पर है, तो ये कितनी दूरी पर है ये एक्स एक्सिस से, ये है हमारा, तो ये कितनी दूरी पर है, माइनस टू यूनिट। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास the diagram show two points M and N on the Cartesian plane. तो यहाँ पर दो पॉइंट है, एक एम पॉइंट दे रखा है और एक एन पॉइंट दे रखा है। The abscissa of M, M का एब्सिसा और ऑर्डिनेट एन का वो क्या होगा, ठीक है। तो एम का पॉइंट निकाल लेते हैं पहले, एक्स एक्सिस पे कितना है वन और वाई एक्सिस पे कितना है टू और थ्री। तो वन और थ्री तो हमारा एम कोऑर्डिनेट जो आ गए वन और थ्री आ गए। ऐसे ही एन कोऑर्डिनेट निकालेंगे तो ये हो जाएगा फोर के बाद ये फाइव और ये वन, तो एन कोऑर्डिनेट आ गया फाइव और वन। हमें बोला है कि एम का तो एब्सिसा होना चाहिए, तो एम का जो एब्सिसा है वो कितना है वन है, ठीक है, और एन का ऑर्डिनेट होना चाहिए तो वो भी क्या है वन है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है the sign of the coordinate of a point in a third quadrant are. तो थर्ड क्वाड्रेंट में हमारे पास कौन सा साइन होता है, बोथ आर नेगेटिव। अगला क्वेश्चन है if the coordinates of a point P are three minus five then the perpendicular distance of P from the Y axis. तो यहाँ पर इसको ग्राफ के थ्रू करते हैं, तो ये हमारा है एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ठीक है, और ये ओरिजिन। तो पॉइंट जो थ्री और माइनस फाइव है, एक्स एक्सिस पे हमारा थ्री है, ठीक है, वन टू थ्री, और वाई एक्सिस पे क्या है, माइनस का फाइव है, तो माइनस फाइव नीचे आएगा। ठीक है, वन टू थ्री फोर फाइव, तो हमारा ये पॉइंट जो आएगा वो यहाँ आएगा थ्री माइनस फाइव। हमें पूछा क्या है, perpendicular distance of P from the Y axis. तो वाई एक्सिस पे अगर हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं तो कितना डिस्टेंस है इसका, इसका डिस्टेंस हो जाएगा हमारा कितना, थ्री यूनिट। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है in which quadrant abscissa is negative and ordinate is positive. तो किस क्वाड्रेंट में हमारा जो एब्सिसा है, एब्सिसा होता है हमारा एक्स कोऑर्डिनेट, एब्सिसा is मतलब कि जो एक्स एक्सिस एक्स कोऑर्डिनेट है वो क्या होगा, नेगेटिव होना चाहिए, ठीक है, नेगेटिव। और जो ऑर्डिनेट है, ऑर्डिनेट मीन्स वाई कोऑर्डिनेट जो है वो पॉजिटिव होना चाहिए। तो माइनस और प्लस ये किस क्वाड्रेंट में होता है, ये होता है हमारा सेकंड क्वाड्रेंट में, ठीक है। तो ये थे हमारे Chapter-3 से रिलेटेड कुछ Important MCQ जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.